भोपाल मध्रप्रदेश मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादम ने सरकारी करमचारियों को दिया संदेश महगाई भत्ते की दीजानकारी जिससे वर्टमान दे डिये 46 प्रतिशत से बढ़कर 50 प्रतिशत हो जाएगा शास के सेवकों कुजिनांग एक जन्वरी 2024 के स्थिती में महंगाई भत्ता 50 प्रतिशत की दर से दिया जाएगा एरियर का भुकतान इसी वित्य वर्ष में चार सामान के स्थितों में किया जाएगा इसके पहले महंगाई भत्ते की बढ़ी हुई दर एक जुलाई 2023 से प्रभावशाल की गई है जिसके एरियर राशी का भुकतान भी के स्थितों में किया गया है राज्य की प्रगति और उन्दी में आपकी योगदान के लिए महरदय से आधारी हूँ आपको दिपावली की अग्रिम बधाई और स्रभ कामनाई प्रदेश की स्थापना जिवस का कारिकर्म जी एक नॉंबर मद्देश के गठन की पहली तारिख जो 1956 में ने प्रदेश का आकार साकार लिकर कर गया है जिसके मध्य हम सब अपनी अपनी दिन चरिया चलाते वे देश की सेवा मद्देश की सेवा समान रूप से आगे बढ़ती जाए जिस भाव के धर काम करते रहते हैं मेरे सबी अधिकारी कर्मचार योगों मैं इस varnah चाहूँगा आप सब लगातार अपनी लगन मेहनत अपने सकारान अक्मक सोच के कारण से अपनी पुरे देश की सबी अधिकारी कर्मचार वर्ग में एक विसेष पहचान रखते हैं इसनाते से सरकार का उत्तरदाई तो है कि आपके हितों का भी दिहान रखे मैं बताना चाहूंगा कि हमारे द्वारा इसके अधर पर स्विक्रती मेहंगाई भत्ते की दर एक जुलाई देश से प्रभाव सिल की गई है अब सभी सास की सेवकों को एक जनवरी दो हजार चोईस को मेहंगाई भत्ता पचास प्रतिसत की दर से दिया जाएगा आज हमारा अक्टूबर चल रहा है लेकिन हम आप सबको एक जनवरी से देंगे मेरी अपनी और से एक बार आप सबको पोना बढ़ाई